2700 करोड़ की लागत, 123 एकड़ का परिसर और एक साथ 7,000 लोगों के बैठने की सुविधा। शंख के आकार की एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बिल्डिंग। दिल्ली के प्रगति मैदान में बनाया गया है IECC परिसर, जिसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 26 जुलाई को देश को सौंप दिया। इस बिल्डिंग को देखिए, ये है ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में बना ओपेरा हाउस। दिल्ली में बने इस एग्जीबिशन कम Convention Center में ओपेरा हाउस से भी ज्यादा लोगों के बैठने की सुविधा है। ओपेरा हाउस में 5,500 लोग बैठ सकते हैं, जबकि IECC में 7,000 लोग बैठ सकते हैं। इस Convention Center में 3,000 व्यक्तियों के बैठने की क्षमता वाला एक एम्पी थिएटर भी है, जो 3 PVR थिएटरों के बराबर है। मीटिंग रूम में 100 लोग एक साथ बैठ सकते हैं। 5,500 से ज्यादा गाड़ियों की पार्किंग की जगह है। इस Convention Center में 9 से 10 सितंबर तक 18वीं G20 summit की बैठक होगी। दुनिया के टॉप 10 Convention Complex में शामिल। आपको जानकर हैरानी होगी कि दिल्ली के प्रगति मैदान में स्थित भारत का ये Convention Center दुनिया के टॉप 10 Convention सेंटर्स में शामिल हो गया है। ये जर्मनी के हनोवर एग्जीबिशन सेंटर और शंघाई के national exhibition and convention centre को टक्कर देता है। 2017 में शुरू हुआ था रीडेवलपमेंट। दिल्ली के प्रगति मैदान का रीडेवलपमेंट साल 2017 में शुरू हुआ था, जिसकी इनिशियल डेडलाइन साल 2019 थी। हालांकि साइट पर काम हाल तक जारी रहा है। इस प्रोजेक्ट को राज्य के स्वामित्व वाली construction company NBCC India limited execute कर रही है। IECC के अलावा प्रोजेक्ट में नए एग्जीबिशन हॉल का कंस्ट्रक्शन भी शामिल है।